वेल्टुम तू मैं चैनल आयुवेदिक विधार आज मैं आपको कैमोमार टी के बारे में बताने जा रही हूँ शयद आपने सुना हो या ना सुना हो लेकिन हाँ अगर यह वीडियो आप पूरे अंद तक देखेंगे तो आप कैमोमार टी के बारे में जरूर जाएंगे तो कर दो लीरड होुआ कि लिए में तो सुना हो दो अजिगा वर्य मेरे में लाकरन घे हैं चैया के बारे में आप शयाद ही कैमोमाल टी डीडियोिग नाय चैया होता है क Extremely. क्कैमोमाल टीडियो है असल में Chamomile जो है एक flower होता है एक फूल होता है जिसकी पतियां होती है उनसे चाय बना जाता है इसकी खास बात यह होती है कि पौधा दुनिया वर्ण में कई जगे पे मिलता है इसलिए किसी भी हिस्से में मिलने वाली चाय दूसरे मिलने वाली चाय के समान नहीं हो सकती है अगर वह दूसरे कंट्री का कैमोमाईटी है तो उसके फैदे अलग है और दूसरे कंट्री का तो अलग है इसमें स्वास्त खूपसूर्ती और रोगोर्ट से लड़ने जैसी संबंदित गुम्ण पाए जाते हैं कैमोमाईटी जो होता है यह स्किन सवारने में टेंशन दूर करने में नीद और पिरियेट से जुड़ी हुई एटन जो होती है उसको सांत करने में भी बहुत सक्षम होता है मगर किसी गंबीर बिमारी में या किसी प्रेगनेंसी के दौरान इसका सेवन करने से पहले आपको अपने डॉक्टर से परामर्स कर लेना चाहिए आपको जानना है कि कैमोमल टी क्या है तो प्रीज मेरे वीडियो आन तक देखिए और अब मेरे चैनल को लाइक शेयर और सस्क्राइब जरूर करिए ये एक फ्लावर होता है कैमोमल टी ये एक हर्बल चाय होता है ये चाय जो है ये ग्रीन टी की तरह पैकिंग में आता है इसमें कैलोरी, कार्बोहाइड, कैल्शियम, मैगनिशियम, पोटाशियम, फ्लोराइड, फ्लोरेड, विटामिन ए की थोड़ी सी मंत्रा होती है इन पुर्शत तत्वों की पैजिंस में कैमोमल टी बहुत ज़्यादा हेल्थ के लिए बेनिफिशियल होता है ग्रीन टी के तरह ये भी बहुत ज़्यादा टी बैक्स में आता है और बहुत ज़्यादा फाइदा मन्द होता है कई रिसर्च में ये थाबित हुआ है कि कैमोमल टी ना सिर्फ बिमारियों को छूमंतर कर देता है बलकि इम्यून सिस्टम को भी स्ट्रॉंग करता है माना जाता है कि हफ़ते में 5-6 बार यदि कैमोमल टी पिया जाये तो संक्रमर से लड़ने की शमता तेजी से बढ़ जाती है इम्यूनिटी हमारी बूस्ट होने लगती है इसके अलावा अगर हम पेट में जलन आतों में सूजन या मरोड से पीड़ित हैं तो कैमोमल टी का सेवन करने से हमें बहुत जादा फायदा मिलेगा सादी बी पी की प्रॉब्लम है या कॉलेस्टरॉल स्थर को कम करना है तो आप इस चाय को पी सकते हैं यह दिल की जुड़ी बिमारियों के स्थर को कम करता है, खत्रे को कम करता है, उम दराज लोगों जैसे काफी 8K या 60 प्लस हैं, उन्हें कैमोमाल्टी बहुत जादा फायदा करता है, उन्हें तो जरूरी ही पीना चाहिए, ज्यादा तर मामले में मानस्पेसियों में दर्द को कम करता है, और स्किन के लिए भी अच्छा होता है, हाट के लिए भी अच्छा होता है, कोलेस्टरॉल को भी कम करता है, और एज की लोग जो होते हैं, ज्यादा एज की लोग होते हैं, उनको यह सारी प्रॉब्लमाटियों में दर्द यह सब होती है, इसका सेवन करना 60 प्लस बहुत जरूरी होता है इसका फायदा बहुत जल्दी मिलता है इसके अलावा कैमोमाल टी अनेक चमत कार्णी गुणिन में पाय जाते हैं कैमोमाल चाए पीने के मामली घाओ भी होता है वो जल्दी भढ़ने लगता है आप अपनी तवचा को स्वेस्थ और चमकदार बनाने के लिए कैमोमाल टी का उप्योग कर सकते हैं कैमोमाल चाए पीने ना सिर्फ स्किन अच्छा करता है बलकि इसके इस्तमाल से और भी दाग, धबे, जुरियां भी कम होने में मदद करता है साथ ही ये तवचा को स्वस्त बनाने में मदद करता है इसमें एंटी ओक्सिदेंट की मांतरा बहुत जादा होती है इस कारेंट से मुहासो के उपचार में बहुत जादा फायदा मन्द है ये बैक्टीरिया से रोक्ताम करने की छमता इसमें काफी होती है जो मुहासो के प्रमुक कारण होते हैं उनको खतम कर देती है कैमोमल टी में उपस्ति एंटी ओक्सिदेंट गुड तो अच्छा के छिद्रों को साफ करने और बैक्टीरिया को हटाने में मदद करता है इसके लिए आप इस चाय को अपने मुहासे पे लगा सकते हैं इसके अलावा किसी भी कैमोमल टी बैक्ट जो इस्तमाल कर चुके हैं उसको फेकने की जगह आप उसको अपने मुहासों पे रख सकते हैं या फिर आपके आँखों के नीचे काले घेरे हैं तो आप डाक साकिल्स के लिए भी टी बैक्ट को ठेंडा करके यूज कर सकते हैं और डाक साकिल वाली जगह पर दीरे दीरे मालिस उसके टी बैक्ट उनसे मालिस करेंगे तो यह डाक साकिल जल्दी ही दूर हो जाएगी बढ़ाने में उनको मजबूत बनाने में काफी हल्पुल है इसके अलावा गैमोमिल टी रूसी की समस्था से छुटकारा दिलाता है ना सिफ रूसी से दूर बगाता है बलकि यह बालों को जड़ने से भी बचाता है वैसे भी रूसी नहीं रहेंगी तो बाल जड़ेंगे ही अगर आपके बाल स्प्लिट एंड्स है या दो मुहें हैं तो आप इनसे चुटकारा पास सकते हैं इसमें तोड़ा सा दही चैमोमिल टी में तोड़ा सा दही अंडे का सफेद भाग और एक चमच ओलिव ओल और एक चमच अरंडी का तेल और एक चमच नारियल का तेल यह बाल दोने पर रूखे और दो मुहें उसे चुटकारा मिल जाएगा अच्छी नीद दिलाने में यह बहुत ही उप्योगी है आजकल नीद की समस्या तो आम बात हो गई है लोग रात बार मुबाइल यूज़ करते हैं और उन्हें नीद नहीं आती है नीद ना आए इसके ल पीने से यह आप इस समस्या से चुटकारा पा सकते हैं एक्सपर्ट के हिसाब से कैमोमल टी नर्वर सिस्टम को रिलाक्स करती है और नर्वर सिस्टम को स्मूध करती है इसके लिए बैतर नीद के लिए यह कैमोमल टी बहुर अच्छा यह कैफीन के अडिक्शन को भी खतम क करती है और जिनको चाय या कौफी की लड़ है वो इस चाय को पी के इनके अडिक्शन को कम कर सकते हैं नीद नहीं आ रही है तो कैमोमाल टी लेने पर आपको जरूर फायदा होगा लेकिन इसे कैसे लेना है सोने से 30-40 मिनट पहले आप एक कप पानी में चाय बना के आप पी सक यह दर्द होता है दर्द को कम करने में यह चाय बहुत अच्छा है होट वोटर की सिकाई के साथ साथ अगर आप कैमोमल टी का सेवन करते हैं पीरियट के दोरान तो इसे होने वाली दर्द में रहात मिलता है